दोस्तों मा बनना किसी भी मादा जानवर के लिए उसके जिंदिगी का सबसे खुशाल पल होता है और जैसे कि हर मा अपने बच्चे को अपने गर में कुछ महिनों के लिए रखती है जिस कारण उनके बीज में एक अटूट प्रेम का बंदन बन जाता है और आज इस वीडियो में भी आप देखोगे कैसे कुछ जानवर अपने बच्चों को जनम देते हैं तो वीडियो काफी इंट्रेस्टिंग है तो पूरा जरू देखेगा और चैनल पर पहली 12 तो नीचे लाल कलर के बटन को दबा कर चैनल को भी जरू सस्क्राइब कर लीजिए तो चलिए वीडि को अंडों के सारे जनम देते हैं तो कहीं सीधे अपने पेट से उन्हें बहार निकाल देते हैं और स्क्रीन पर दीक्राइए साप भी अपने बच्चे को सीधे अपने पेट से बहार ला रहा है और इस प्रक्रिया में इसे करीबं 10 से 20 मिनित का समय लग सकता है अब चलिए आगया आप देखिए कैसे नन्ने साप का जनम होता है अब यू तो बच्पन से हमें सिखाया जाता है कि जिराफ एक बहुत लंबा जानवर होता है पर चलिए आज देखते हैं कैसे ही अपने बच्चे को जनम देती है और एक बात मैं आपको बता दू जिराफ अपने बच्चे को करिबन 15 महीनों के लिए अपने पेट पर रखती है और चाहे वो कोई घास वाला मैदान हो या फिर चिडिया घर ये जीव अपने बच्चे को उसी जगे पैदा करेगी जहां का सता है थोड़ा नरम हो कि इसके बच्चे को कोई डैमेज ना हो और एक बार जब बच्चा पैदा हो जाता है उसके बाद उसकी माँ उसे अच्छे से चाट कर उसके उपर का खुन साफ कर देती है और अभी आप इस प्यारे से बच्चे को देख सकते हो जो अपने जिन्दगी के पहले कदम गिन रही है अब चलिए उस जानवर को देख लेते हैं जो अपने बच्चे को 22 महिनों के लिए अपने गर्ब में रखती है जी हाँ मैं बात कर रहा हाती की और कोई भी मादा हतनी अपने बच्चे को करीबन 18-22 महिनों तक अपने गर्व में रखती है और यही शायद वो वज़ा है जिस कारण हाती का कोई भी ग्रूप अपने बच्चों से कुछ जाधा ही प्यार करता है खास कर माँ यह हतनी जैसी अपने बच्चे को पैदा करती है तब ही आप देख सकते हो बाकी और हाती आ जाते हैं इसके आसपास और यह बात दर्शात है कि हातियों के जुन्ड में एक दूसरे के लिए कितना ज़्यादा प्यार होता है सो दोस्तो आज आपने देखा कुछ ऐसी माओं को जिन्होंने अपने बच्चों को जनम दिया वीडियो पसंद आयो तो इसे एक लाइक देना और साथ ही साथ वीडियो को ज़रूर शेर किजी अपने दोस्तों तक और चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलना